नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अमारे चैनल वी यार एस्ट्रोलोजी में दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कन्या रासी वालों की कि कन्या रासी के लोग कैसे होते हैं इनकी संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे तो आप ये वीडियो पूरा वस्य देखिए, आपको जानकारी जरूर पसंद आएगी देखिए दोस्तों रासी विबरन की बात करें तो कन्या रासी के स्वामी ग्रहे बुद्ध देव बनते हैं कन्या रासी प्रिथ्वी तत्वीय रासी होती है और वरन की बात करें तो दोस्तों कन्या रासी वेशिय वरन की रासी होती है अब बात करें दोस्तों प्रकृति की तो कन्या रासी द्विस वभाविक रासी होती है दोस्तों कन्या रासी वालों के रंग रूप की बात करें तो कन्यारासी वाले बहुत ही सुन्दर और आकरशक विक्तितु के स्वामी होते हैं क्योंकि दोस्तों इनके उपर बुद्ध ग्रय का प्रबाव देखने को मिलता है जिसके कारण ये बेहदी सुन्दर दिखते हैं ये अपनी उम्र से हमेशा जवान ही दिखते हैं इनकी तवचा का रंग कुछ पिला हो सकता है और आंखे बेहदी सुन्दर होती है ये लोग ओसत उन्चाई लिये हुए होते हैं यानि इनकी हाइट एक एवरेज हाइट होती है अगर देखा जाए तो इनके चहरे पर एक मासूमियत जलकती है एक भूला पंसा इनके चहरे पर दिखता है अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कन्या रासी वालों का स्वभाव कैसा होता है देखिए दोस्तों कन्या रासी के स्वामी ग्रह बुद्ध देव बनते हैं इसलिए इनके उपर बुद्ध का प्रबाव देखने को मिलता है। इसके परिणाम स्वरूप ये अत्यंती बुद्धिमान और कौमल सबाव के होते हैं। ये सभी राशियों में सबसे सुन्दर राशि मानी जाती है। इसलिए इनके विक्तित्व में एक सुन्दधा देखने को मिलती है। ये लोग बहुती वेवारिक, विसलेशन आत्मक और महनिती होते हैं। हर कारिय में सहायक और तीवर गती से सोचने वाले होते हैं। इनकी समझ सकती बहुती अलग और बहुती तेज हुती है। ये हर चीजों को एक अलग तरीके से सोचते हैं और अलग तरीके से समझते हैं इनका वेवार दोस्ताना होता है ये सोच समझ कर दोस्ती करना पसंद करते हैं कन्यारासी के रूप में एक मित्र होना बेहदी उप्योगी होता है दोस्तों कलपना सील, सुक्षमदर्शी और सवेदन सील भी कन्या रासी के लोग होते हैं कन्या रासी के जातक हमेशा छोटी से छोटी जानकरी को ध्यान से समझते हैं और अपनी उस पे कुछ न कुछ राये इनकी अलग ही रहती है इन्हें अपना काम निकालना बहुत ही अच्छी तरीके से आता है दोस्तों कन्या रासी वाले सभी रासियों में बहुत ही भहुमुखी प्रतिबा वाली रासी मानी जाती है और ये तिवर बुद्धी वाले होते हैं इनकी खास बात एक ये होती है कि इनमें क्रियोसीडी बहुत ही ज़्यादा होती है यानि जिग्यासू और तरकसील बहुत ज़्यादा होते हैं ये कुछ ना कुछ करते रहना इनकी आदत होती है यानि खाली बेटना इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है कुछ ना कुछ करते रहना या कुछ ना कुछ ग्यान वर्दक पढ़ते रहना इनका सोग होता है पुस्तकें पढ़ना इने बहुत ही अच्छा लगता है हर चीज को सीखने और पाने की ललक इन में एक अलगी प्रकार की देखने को मिलती है यानि हर चीजों को जानना और समझना ये चाहते हैं ये बोधिक बातों को बहुत ही अधिक महत्वे देते हैं और अधिक जिग्यासु प्रवतिके होते हैं इन लोगों को कई भासाओं का ग्यान हो सकता है या फिर इन्हें नई नई भासाइं सीखने का सोक भी होता है कन्यारासी वाले जिस बात में सामिल होते हैं वे केवल साधारण बातें ना होकर सूचना प्रदान हो सकती है तरक वितरक में कन्यारासी के लोगों की भाशा चेली बहुती अच्छी और अत्यांती प्रभावशाली होती है यानि इनकी बोलने की कला से ये किसी को भी प्रभावित कर सकते हैं ये दोस्तों हाजिर जवाबी भी होते हैं यानि हर सवाल का इनके पास जवाब रहता है यह अपने भाशनकला से लोगों को आसानी से प्रभावित कर सकते हैं दोस्तों कण्यारासी वाले कठिन से कठिन समय आने पर भी गबराते नहीं है यानि हर परिष्टिति का डट कर सामना करते हैं बुद्ध देव से प्रभावित होने के कारण इनका मस्तिक सदेव गतिमान रहता है इनका मस्तिक बहुत ही तेज चलता है तदा समश्याओं का समादान कर ही लेते हैं दोस्तों इनका स्वभाव नम्रस वभाव भी होता है और ये लोग थोड़े चंचल स्वभाव के भी होते हैं इने घूमना फिरना काफी पसंद होता है अपने आस-पास के वातावरन को खुशनमा बनाए रखना इने बखू भी आता है और ये ऐसा माहूल बना भी लेते हैं और सबी को खुश भी रखते हैं दोस्तों कई बार ये लोग बच्चों जैसी हरकतें भी करते हैं और ये वातावरन को हलका फुलका बना देते हैं और यही बात इनको औरों से अलग और साधारन से खास बनाती है लोग इनकी बातों से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते दोस्तों ये तो थी कन्यारासी वालों के स्वभाव की बात अब दोस्तों बात करते हैं कि कन्यारासी वालों का करियर कैसा रहता है उन्हें किस छेत्र में सफलताई मिलती है दोस्तों कन्यारासी वाले लोग एक बहुत ही अच्छे लेखक बन सकते हैं क्योंकि इनमें लिखने की बहुत ही अच्छी कला होती है और यह लोग वकील भी बन सकते हैं चार्टेड, अकाउंटेड, डोक्टर, मनोवेग्यानिक भी बन सकते हैं एक अच्छे सिक्षक भी कन्यारासी वालों को बनते हुए देखा जा सकता है दोस्तों ये लोग किसी बड़ी कमपनी में उच्छ अधिकारी भी बन सकते हैं आप लोगों में एक अलग ही तरक शमता होती है जिसके करण कन्यारासी वालों वित्त संबंदी यानि फाइनेंस से जुड़ा हुआ कारिय करते हुए भी देखे जाते हैं इन संबंदित कारियों में इन्हें सफलता भी बड़ी बड़ी मिलती है कन्यारासी के लोग जन्मजात व्यापारिक गुन लिये होते हैं यानि एक बहुत ही अच्छे व्यापारी ये लोग बन सकते हैं कई बार देखा जाता है कि कन्यारासी के लोग बहुत बड़े बड़े बिजनेसमेन बनते हैं यानि व्यापार के छेत्र में भी ये अपना नाम कर सकते हैं देखा जाए तो दोस्तों कन्या रासी वालों के लिए फाइनेंस से जुड़ा काम या मेनेजमेंट से जुड़ा काम बहुत ही अच्छा रहता है। और इसके साथा इसाथ कम्यूनिकेशन से समदित कोई भी फिल्ड जिस पे बोलने का ज़्यादा काम हो ऐसे कामों में कन्या रासी वालों को सफलनाए मिलती है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कन्या रासी वालों का वेवाहिक जीवन कैसा रहता है देखिए दोस्तों वेवाहिक जीवन की बात करें तो कन्या रासी वाले बहुत ही बुद्धिमान होते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि उन्हें एक ऐसा जीवन साथी मिले जो कि उनके स्थर का हो यानि उनके लेवल का हो और ऐसा उनके साथ होदा भी है अगर कुंडली में गुरू की स्थिति अच्छी है तो उन्हें बहुत ही समझदार, सिक्षित और सुन्दर जीवन साथी मिलता है और इनका वेवाईक जीवन भी बहुत ही अच्छा रहता है अगर दोस्तों इनकी कुंडली में गुरू और सुक्री की स्थिती अच्छी है तो निश्चित तोर पर कन्या रासी वालों का वेवाईक जीवन बहुत ही अच्छा रहता है अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कन्या रासी वालों का स्वास्तिय कैसा रहता है देखिए दोस्तों कन्या रासी वाले अपने अनियमित दिन चरिया और समय असमय पर बोजन करने की वजह से पेट संबंधि रोगों से ग्रस्त हो सकते हैं और कई बार देखा जाता है कि कन्या रासी वालों को पेट से संबंधित बिमारियां होती है इन लोगों को चर्म रोग और गले से संबंदित रोग भी परेशान करते हैं इन संबंदों में कन्यारासी वालों को सावधान रेना चाहिए कई बार कन्यारासी वाले कुछ बातों को कुछ जदाई मन्से लगा लेते हैं जिस कारण इने मानसिक तनाव भी होता है इससे इनको मानसिक बिमारियां भी हो सकती है इस बारे में कन्याराशी वालों को ध्यान देना चाहिए और ऐसी कोई भी बिमारिया है तो उसका डॉक्टरिय सलाई जरूर लेनी चाहिए और अपने खान पान पर विशेश ध्यान रखना चाहिए अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कन्यारासी वालों के लिए भाग्य साली रतन कौन सा होता है देखिए दोस्तों कन्यारासी पर बुद्ध ग्रह का प्रभाव होता है जिसके लिए इन्हें एक पन्ना रतन आवश्य पहनना चाहिए परंतु उसके लिए एक युग्य जोतिसी की सला से ही यरत्न धारन करना चाहिए क्योंकि इसमें कुंडली का विसलेशन करना बहुत ही जरूरी होता है कुंडली का विसलेशन के बाद ही बताया जा सकता है कि उन्हें कितने रत्ती का परना पहनना चाहिए इसके अलावा दोस्तों कन्याराशी वालों को अपने जीवन में सफलताएं प्राप्त करने के लिए विनायक जी यानि गनेश जी की पूजा जरूर करनी चाहिए इससे इनके लगनेस बुद्ध भी बलवान होंगे और गनेश जी की कुरूपा से हमेशा इनके काम बनते चले जाएंगे इसके लिए कन्याराशी वालों को बुद्ध वार को गनेश जी को दो मोदक का प्रशाद जरूर जड़ाना चाहिए साथी दुरुवा और पित करनी चाहिए इस तरह से उनके जीवन में सभी समश्याओं से उन्हें मुक्ति मिलेगी और कन्याराशी वालें के जो भी सपने हैं वो अवश्य पूरे होंगे गनेश जी की कृपा इन पे हमेशा बनी रहेगी तो दोस्तों ये थी जानकरी कर्णिया रासी वालों की कर्णिया रासी के लोग कैसे होते हैं अगर ये जानकरी आपको पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद